बच्चों, हम लोग पढ़ रहे हैं 9th class की पॉलिटी का लास्ट चैप्टर लोकतांत्रिक अधिकार, और लोकतांत्रिक अधिकार के अंतर्गत हम लोग अध्ययन कर रहे हैं मूल अधिकारों का। मूल अधिकारों के बारे में इससे पूर्व के अंतर्गत हम लोगों ने समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार तथा धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार के बारे में पढ़ा। आज के वीडियो के अंतर्गत हम लोग अध्ययन करेंगे सांस्कृतिक तथा शैक्षिक अधिकार के बारे में। ये जो मूल अधिकार है, सांस्कृतिक व शैक्षिक अधिकार, वह मुख्यतः अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा के लिए बनाए गए हैं, यानी अल्पसंख्यक वर्ग हैं उनके हितों की रक्षा के लिए मूल अधिकारों के रूप में स्वीकार किए गए हैं। बच्चों, भारत विविध संस्कृति वाला देश है जहाँ विभिन्न धर्म, भाषा, संप्रदाय, वर्ग और संस्कृति वाले लोग रहते हैं। प्राचीन समय से यहाँ पर अनेक आक्रांता या विदेशी यहाँ आते गए और यहाँ मूल निवासी के रूप में आकर बस गए। भारत में एक बहुत ही अद्भुत क्षमता है आत्मसातीकरण की, समन्वय स्थापित करने की। तो इन सभी को भारत ने अपने रंग में रंग लिया और ये यहीं के निवासी हो गए, लेकिन इनकी जो मूल संस्कृति थी वह उसका अनुपालन अब भी करते रहे। और जब भारत के संविधान का निर्माण हुआ तो संविधान निर्माता यह चाहते थे कि जो लोग यहाँ आकर रह रहे हैं, बस गए हैं या संख्या में अल्प हैं, छोटे समुदाय से हैं, उनके हितों का संरक्षण भी भारतीय संविधान के अंतर्गत किया जाए, क्योंकि ये लोग कहीं भी ऐसे महसूस नहीं करें कि भारत हमारा देश नहीं है और यहाँ हमारे हितों का संरक्षण नहीं होता। अतः इनके संरक्षण के लिए भारतीय संविधान के अंतर्गत सांस्कृतिक व शैक्षिक अधिकार से मौलिक अधिकार इनको प्रदान किया। जैसे बच्चों, हम लोगों ने साउथ अफ्रीका के बारे में अध्ययन किया था और हम लोगों ने जाना कि जब संविधान निर्माण साउथ अफ्रीका में हो रहा था तो वहाँ के जो दो वर्ग मुख्यतः गोरे वर्ग और अश्वेत वर्ग संविधान बनाने को तो तैयार हो गए थे, लेकिन दोनों में अभी भी एक दूसरे के लिए ट्रस्ट नहीं था, विश्वास नहीं था। ये भरोसा नहीं होने का कारण था कि दोनों वर्ग एक दूसरे पर अविश्वास की स्थिति इस रूप में स्वीकार कर रहे थे कि जब नए साउथ अफ्रीका का निर्माण किया जा रहा था तो उसका मूल रूप था लोकतांत्रिक, यानी लोकतांत्रिक स्वरूप को अपनाया जा रहा था और लोकतांत्रिक स्वरूप जिसका आधार होता है बहुमत के आधार पर शासन किया जाना। अब बहुमत के आधार पर शासन हो रहा था तो जो गोरे वर्ग थे, यानी जो गोरे लोग थे, वे इस बात से डरे हुए थे कि बहुमत के आधार पर जो बहुसंख्यक लोग हैं, यानी जो अश्वेत लोग हैं, उनके सर्वे सर्वा ही चलेगी, उनकी मनमर्जी ही चलेगी, वे ही अब शासन व्यवस्था में सर्वे सर्वा हो जाएंगे और गोरे लोगों के हितों का क्षरण हो जाएगा, नाश हो जाएगा, उनके विशेषाधिकार नष्ट हो जाएंगे और वे यहाँ पर बेगाने हो जाएंगे।
ऐसी स्थिति में वहाँ संविधान निर्माण नहीं हो पा रहा था। लेकिन जब दोनों वर्गों ने एक दूसरे को विश्वास दिलाया, गोरे लोगों ने इस रूप में आश्वस्त किया कि जो मूल अधिकार हैं, जो बेसिक आवश्यकताएं हैं बहुसंख्यक वर्ग की, यानी जो अश्वेत वर्ग हैं उनकी, वो नए संविधान में उनकी पूर्ति की जाएगी। उसी प्रकार से अश्वेत लोगों ने गोरे लोगों को इस रूप में आश्वस्त किया कि आप लोगों के जो विशेषाधिकार हैं, आपकी संस्कृति है, आपकी भाषा है या आपकी जीवन पद्धति है, उसकी किसी प्रकार से कोई हानि नहीं होगी, नई शासन व्यवस्था में उसको कोई नुकसान नहीं होगा। तब जाके संविधान का निर्माण हुआ और तब एक ऐसा संविधान बना जिसने दोनों वर्गों को एक रूप में बांध दिया। इसी प्रकार से जब भारत के संविधान का निर्माण हुआ तो भारत ने यह जान लिया था कि यहाँ विविध संस्कृति के लोग हैं और क्योंकि भारतीय संविधान के अंतर्गत धर्मनिरपेक्षता को अपनाया गया था, जिसका मूल भी यह था कि यहाँ अनेक धर्मों के लोग रहते हैं और सभी धर्मानुयायियों को, सभी धर्मावलंबियों को अपने अपने धर्म का अनुसरण करने, अपने अपने धर्म का अवलंबन करने की आज़ादी हो और राज्य का यानी राष्ट्र का कोई भी धर्म नहीं हो, कोई भी आधिकारिक धर्म नहीं हो जिसका वह पोषण करता हो और सभी धर्मों के प्रति भारत के द्वारा समभाव दृष्टि रखी गई और रखी जाती भी है। अब इस रूप में जब भारत में धर्मनिरपेक्षता को अपनाया गया, धर्मों के समानता के लिए, धर्मों में समन्वय स्थापित करने के लिए, तो इसी प्रकार से और ऐसी बातें भी थी जो विभिन्नता के आधार पर भारत को कहीं ना कहीं खंडित करती थी, जैसे भाषा है, वर्ग है, संप्रदाय है, समुदाय है। तो ऐसे वर्ग जो अल्प रूप में थे और भारत में निवास कर रहे थे, उन सभी वर्गों का न केवल उस समय जब संविधान का निर्माण हो रहा था, अपितु भविष्य में भी उनके हितों की रखवाली हो सके, उनके हितों का संरक्षण हो सके, उनके हितों की सुरक्षा हो सके। इसीलिए भारतीय संविधान के अंतर्गत सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार प्रदान किए गए अल्पसंख्यक वर्गों को। बच्चों, भारत एक विविध संस्कृति वाला देश है, यानी बहुसंस्कृति का देश है और यहाँ विभिन्न संप्रदायों के लोग रहते हैं। उनकी विभिन्न विभिन्नताएं हैं, चाहे वह भाषा के आधार पर हो, धर्म के आधार पर हो, संस्कृति के आधार पर हो या उनकी अपनी परंपराओं के आधार पर हो। इन विभिन्न संस्कृतियों को, इन विभिन्न भाषाओं को एकाकार रूप में पिरोकर एक सुदृढ़ भारत का निर्माण हो सके, इसीलिए इन वर्गों को यह संरक्षण प्रदान किया गया है। यानी कोई भी व्यक्ति, कोई भी वर्ग, कोई भी समुदाय यह न समझे कि भारत मेरा देश नहीं है। यह बात सोच समझकर भारतीय संविधान निर्माताओं ने भारतीय संविधान के अंतर्गत अपनाई है। जब भारत का निर्माण हुआ उस समय भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र घोषित कर दिया गया, यानी यहाँ सभी धर्मों के धर्मानुयायियों को अपने अपने धार्मिक आचरण की अपनाने की और उसका अनुशीलन करने की स्वतंत्रता प्रदान की गई। भारत का कोई आधिकारिक धर्म नहीं होगा और भारत सभी धर्मों के प्रति समभाव रखेगा, यानी समानता का भाव रखेगा।
अल्पसंख्यक वर्ग केवल धर्म के आधार पर ही नहीं है, अपितु ये अपनी जाति, वर्ग, संप्रदाय या संस्कृति तथा भाषा के आधार पर भी है। इस प्रकार से इन वर्गों के हितों की सुरक्षा की जाए और यह कहीं भी ऐसा महसूस नहीं करें कि भारत ने हमें अपनाया नहीं और हम यहाँ इस देश के अंतर्गत पराये हैं। जब भारत का निर्माण हो रहा था, यानी भारत जब स्वतंत्र हो रहा था और भारत का संगठन किया जा रहा था, तो यह प्रयास किया जा रहा था कि प्रत्येक वर्ग के हितों की सुरक्षा हो, प्रत्येक वर्ग की, प्रत्येक व्यक्ति की, प्रत्येक समुदाय की भारत के निर्माण में भागीदारी हो और सब मिलकर भारत के संगठित स्वरूप का निर्माण करें। यानी जो सांस्कृतिक व शैक्षिक अधिकार है वह अल्पसंख्यक वर्गों की भाषा, संस्कृति या धर्म के आधार पर उन्हें सुदृढ़ता प्रदान करता है। यानी ये वर्ग अपनी भाषा, संस्कृति और धर्म की अनुपालना स्वतंत्रता पूर्वक कर सकते हैं। तो भारतीय संविधान निर्माताओं ने अल्पसंख्यकों के हितों की रक्षा के लिए सांस्कृतिक व शैक्षिक अधिकार इन लोगों को प्रदान किए। अल्पसंख्यक यानी संख्या में अल्प, कम, यानी अल्पसंख्यक वर्ग वह वर्ग होता है जो राज्य, राष्ट्रीय या इकाई स्तर या किसी भी स्तर पर धर्म, संस्कृति, भाषा के आधार पर एक बड़े वर्ग की तुलना में संख्या में कम हो। से परिभाषित कर सकते हैं और कह सकते हैं कि राज्य या राष्ट्रीय या इकाई स्तर पर धर्म, भाषा या संस्कृति के आधार पर लोगों की संख्या किसी और वर्ग की तुलना में कम होने को अल्पसंख्यक कहा जाता है, यानी इस वर्ग को अल्पसंख्यक वर्ग कहा जाता है। अब अल्पसंख्यक वर्ग के लिए जैसा मैंने आप लोगों को बताया कि दो मौलिक अधिकारों का उल्लेख भारतीय संविधान के अंतर्गत किया गया है, अनुच्छेद 29 और अनुच्छेद 30 के अंतर्गत। यानी दो मौलिक अधिकार सांस्कृतिक और शिक्षा संबंधी अधिकार से हैं, जिसमें अनुच्छेद 29 कहता है अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की बात करता है और अनुच्छेद 30 के अंतर्गत अल्पसंख्यकों को शिक्षण संस्थाओं की स्थापना और उनका संचालन करने का अधिकार प्रदान किया गया है। तो आइए इन दोनों अधिकारों के बारे में हम सिलसिलेवार तरीके से पढ़ते हैं। सबसे पहले पढ़ते हैं अनुच्छेद 29, जिसमें अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की बात की गई है। अनुच्छेद 29 कहता है कि प्रत्येक भारतीय नागरिक को सांस्कृतिक व शिक्षा संबंधी स्वतंत्रता का अधिकार प्राप्त है और प्रत्येक वर्ग को अपनी भाषा, अपनी लिपि, अपनी संस्कृति को सुरक्षित रखने का पूरा अधिकार प्राप्त है और राज्य द्वारा संचालित कोई भी शैक्षिक संस्थान उसमें धर्म, भाषा, जाति तथा वर्ग के आधार पर किसी भी नागरिक को प्रवेश से नहीं रोका जा सकता। यानी राज्य द्वारा जो संचालित शैक्षणिक संस्थान है उसमें धर्म, जाति, वर्ग तथा भाषा के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट है अनुच्छेद 30, जिसके अंतर्गत अल्पसंख्यक वर्गों के शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और उनके संचालन तथा प्रशासन का अधिकार उनको दिया गया है।
अल्पसंख्यक वर्ग को अपनी इच्छा अनुसार शिक्षण संस्थाओं की स्थापना करना और उनका प्रशासन का अधिकार प्राप्त है। और राज्य वित्तीय सहायता प्रदान करते समय किसी भी आधार पर, यानी किसी व्यक्ति के धर्म, जाति, वर्ग और उसकी भाषा के आधार पर कोई भेदभाव नहीं करेगा। बिना भेदभाव के वह उनकी शिक्षण संस्थाओं को वित्तीय सहायता प्रदान करेगा। यानी अल्पसंख्यक वर्गों के जो शिक्षण संस्थान स्थापित किए जाते हैं उनके साथ किसी प्रकार का राज्य को वित्तीय सहायता करते समय कोई भेदभाव नहीं करना होगा। ठीक है, इस प्रकार से हम लोगों ने पढ़े अल्पसंख्यक वर्ग के लिए महत्वपूर्ण अधिकार, सांस्कृतिक व शैक्षिक अधिकार। बच्चों, अब हम लोग चर्चा करते हैं अनुच्छेद 32 की। बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जिसे संविधान की आत्मा कहा जाता है। अनुच्छेद 31 संपत्ति के अधिकार से संबंधित था, जिसे निरसित कर दिया गया है, हटा दिया गया है। जो मूल अधिकार मूलतः 7 थे, अब 6 हो गए हैं और मूल अधिकारों से संबंधित अनुच्छेद 24 थे जो अब 23 हो गए हैं। इस प्रकार से अनुच्छेद 31 को हटा दिया गया है। तो हम अब पढ़ रहे हैं अनुच्छेद 32, जिसे संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहा जाता है। हम लोगों ने मूल अधिकारों की बात की, हम लोगों ने जाना कि अधिकार कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि प्राकृतिक अधिकार। प्रकृति में जन्म लेने के साथ ही हमें प्राकृतिक अधिकार प्राप्त हो जाते हैं। मानव होने के नाते प्राप्त होने वाले अधिकारों को मानव अधिकार कहा जाता है और ऐसे अधिकार जो नीतिगत यानी जिनमें नैतिकता का पालन किया जाता है उन्हें नैतिक अधिकार कहते हैं। और ऐसे अधिकार जिन्हें कानून का संरक्षण प्राप्त होता है और कानून की किसी निश्चित प्रक्रिया के द्वारा जिनका निर्माण होता है उन्हें कानूनी अधिकार। और ऐसे अधिकार जिनका उल्लेख संविधान में होता है इन्हें संवैधानिक अधिकार, और जिनका संबंध व्यक्तित्व के मूल से होता है उन्हें मौलिक अधिकार। मौलिक अधिकार संवैधानिक अधिकार है जिनका संविधान के अंतर्गत उल्लेख किया गया है, क्योंकि इनका संबंध व्यक्तित्व के विकास से होता है, व्यक्ति के मूल से होता है, इसीलिए इन्हें मौलिक अधिकार या मूल अधिकार भी कहा जाता है। अब बच्चों, नीतिगत अधिकारों और कानूनी अधिकारों में मूलतः अंतर यह होता है कि जिस प्रकार से पिता की संपत्ति में पुत्र को प्राप्त करने का अधिकार होता है, यानी पुत्र को उसमें हक होता है, उसी प्रकार से पुत्री को भी होना चाहिए, क्योंकि वह भी अपने पिता की संपत्ति में पुत्र के समान ही हक रखती है। यह बात हुई नैतिकता की, यह हुआ उस पुत्री का नीतिगत अधिकार। लेकिन कानून ने व्यवस्था कर दी कि उस पुत्री को भी या किसी भी पुत्री को भी पिता की संपत्ति में समान हक दिया जाएगा, समान हिस्सा प्रदान किया जाएगा। तो यह अधिकार कैसा हो गया? कानूनी अधिकार हो गया। अब मूल अधिकार में और कानूनी अधिकार में क्या अंतर है? कानूनी अधिकार संसद की किसी कानूनी प्रक्रिया या विधिक प्रक्रिया के द्वारा जिसका गठन होता है, जिसका निर्माण होता है और जिसकी हम लोग बात कर रहे हैं अनुच्छेद 31 के तहत जो संपत्ति का अधिकार हटाया गया है वह पहले मूल रूप से मूल अधिकार था, लेकिन अब उसे हटाकर विधिक अधिकार या कानूनी अधिकार बना दिया गया है।
अब कानूनी अधिकार में और मूल अधिकार में मुख्यतः अंतर यह है कि मूल अधिकार का संबंध व्यक्तित्व के विकास से होता है और इनका सीधा सीधा संबंध संविधान में उल्लेखित मूल आदर्शों और सिद्धांतों से होता है और मूल आदर्शों और सिद्धांतों को परिवर्तित नहीं किया जा सकता। जैसा मैंने आप लोगों को न्यायालय के क्षेत्राधिकार पढ़ाते हुए चर्चा की थी कि न्यायालय के क्षेत्राधिकार के अंतर्गत यह चीज़ आती है कि वह किसी भी कानून को अवैध घोषित कर सकता है जब वह मूल अधिकारों का हनन करता है, क्षरण करता है तब। इस प्रकार से मूल अधिकारों के लिए ये व्यवस्था की गई है कि मूल अधिकारों तथा भारतीय संविधान की प्रस्तावना का संशोधन किया जा सकता है, लेकिन भारतीय संविधान के जो मूल सिद्धांत हैं उन्हें बदला नहीं जा सकता। ऐसा फैसला केशवानंद भारती बनाम भारत सरकार वाद के अंतर्गत किया गया था। तो मूल सिद्धांतों से संबंधित है मूल अधिकार, जिनका संविधान के मौलिक स्वरूप से अर्थ लिया जाता है, जैसे स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्वता, राष्ट्रीय एकता और अखंडता। ऐसे जो मूल सिद्धांत हैं उन्हें मौलिक अधिकारों के रूप में प्रत्येक नागरिक को प्रदान करने का प्रयास किया है। और संपत्ति का अधिकार कहीं ना कहीं समानता के अधिकार का हनन कर रहा था, इसके कारण संपत्ति का अधिकार हटा दिया गया, इसे वर्तमान में विधिक या कानूनी अधिकार बना दिया गया है। तो बच्चों, मूल अधिकार हम लोगों को प्राप्त हुए और ये संविधान के द्वारा प्राप्त हुए। जिस प्रकार से मैं बताते आ रही हूँ आप लोगों को कि इस अनुच्छेद में ये अधिकार है, इस अनुच्छेद में ये अधिकार है, तो अनेक अनुच्छेदों के अंतर्गत हमारे मूल अधिकारों का उल्लेख किया गया है। पर क्या अधिकार हमें केवल लिख देने मात्र से प्राप्त हो जाते हैं क्या? नहीं। जब तक ऐसी कोई गारंटी, ऐसी कोई बाध्यता, ऐसा कोई बाउंडेशन अधिकारों के पीछे नहीं हो जिनके माध्यम से उन्हें लागू करवाया जाता है, और यदि उनकी उल्लंघना की जाती है तो इसके माध्यम से उन्हें दंडित किया जाता है, तब तक वे अधिकार केवल कोरी किताबी बातें होंगे। तो मूल अधिकार इस रूप में सुदृढ़ है, जैसे राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं उन्हें केवल बताया गया है राज्य की नीति अनुपालना में कि इन निर्देशक तत्वों का आप अनुपालन करेंगे राज्य की नीति बनाते समय। लेकिन मूल अधिकार, मूल अधिकारों की यदि कहीं उल्लंघना होती है, व्यक्ति के अधिकारों का हनन होता है, तो हम न्यायालय की शरण प्राप्त कर सकते हैं, न्यायालय में जा सकते हैं, वाद योग्य है। इसी कारण मूल अधिकार जितने भी अधिकार हैं उनसे सुदृढ़ हैं, मजबूत हैं, क्योंकि न्यायालय इनका संरक्षण करता है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यानी अंबेडकर साहिब ने अनुच्छेद 32 को जो संवैधानिक उपचारों के अधिकार से संबंधित है उसे कहा है संविधान की आत्मा। उनका कहना है कि संविधान ही अर्थविहीन हो जाएगा यदि यह अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार संविधान से हटा दिया जाएगा। यानी आर्टिकल 32 जब संविधान से हटा दिया जाएगा तो संविधान अर्थविहीन हो जाएगा, आत्माविहीन हो जाएगा, हृदयविहीन हो जाएगा, अर्थहीन या मूलहीन हो जाएगा।
इस प्रकार से कहा जा सकता है कि स्वयं मूल अधिकारों के संरक्षण का अधिकार भी एक मौलिक अधिकार है, एक मूल अधिकार है और इसे प्रभावी बनाता है न्यायालय। यानी ये अधिकार न्यायालय में वाद योग्य है, न्यायालय का इनको संरक्षण प्राप्त है और हमारे उच्च न्यायालय तथा उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट और राज्यों के हाई कोर्ट इसका संरक्षण करते हैं। अनुच्छेद 32 के तहत उच्चतम न्यायालय को, सर्वोच्च न्यायालय को इनके संरक्षण करने का अधिकार है और अनुच्छेद 226 के तहत राज्यों के उच्च न्यायालयों को मौलिक अधिकारों का संरक्षण करने का अधिकार है। मूल अधिकार दोनों न्यायालयों के यानी उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय का समवर्ती क्षेत्राधिकार है, यानी यह क्षेत्राधिकार दोनों न्यायालय की कार्य सीमा के अंतर्गत आता है। और ये न्यायालय विभिन्न प्रकार की रिट जारी करके यानी आदेश जारी करके ये मौलिक अधिकारों की रक्षा करते हैं, जैसे बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, अधिकार प्रच्छा, उत्प्रेक्षण लेख। इन लेखों के माध्यम से, इन रिटों के माध्यम से ये नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करने का कार्य करते हैं। न्यायालय को यह अधिकार है कि यदि व्यवस्थापिका द्वारा बनाया गया कोई कानून या कार्यपालिका द्वारा की गई कोई भी कार्रवाई मौलिक अधिकारों का हनन करती है, यानी उन्हें नुकसान पहुंचाती है, तो वे उस विधि को अवैध घोषित कर सकते हैं, चाहे वह विधि का संपूर्ण भाग हो या कुछ ऐसा भाग हो जिसने मौलिक अधिकारों का क्षरण किया है या हनन किया है, तो उस विधि को न्यायालय अवैध घोषित कर सकता है। इसी प्रकार से सामाजिक तथा सार्वजनिक हित से संबंधित कोई भी मामला जो मौलिक अधिकारों का हनन करता है, जनहित याचिका के माध्यम से, जनहित जनता के हित से संबंधित याचिका के माध्यम से न्यायालय के सम्मुख प्रस्तुत किया जा सकता है और न्यायालय उसके अनुरूप फैसला करता है। उसका मूल ध्येय होता है नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करना। इसी प्रकार से कोई भी व्यक्ति जिसके मौलिक अधिकारों का हनन हुआ है, वह न्यायिक सक्रियता के माध्यम से अपने से जुड़े किसी भी मुद्दे या सार्वजनिक हित से जुड़े हुए कोई भी मुद्दे के लिए एक सिंपल पोस्ट कार्ड के माध्यम से या वर्तमान में ईमेल के माध्यम से भी न्यायालय तक अपने हित की बात पहुंचा सकता है और न्यायालय इसके संदर्भ में संज्ञान लेकर न्यायिक सक्रियता के माध्यम से हमारे अधिकारों की रक्षा करता है। इस प्रकार से बच्चों, आज की वीडियो में हम लोगों ने अध्ययन किया सांस्कृतिक व शैक्षिक अधिकार का और सबसे महत्वपूर्ण अधिकार संवैधानिक उपचारों के अधिकार का। इसके पश्चात हम लोग अध्ययन करेंगे अधिकारों के बढ़ते हुए दायरे तथा राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के बारे में। तब तक के लिए विदा दीजिए। जय हिंद, जय भारत।